स्थानिय नियोजन नीति को लेकर के हाइकोर्ट ने जो रोक लगा है उसको आप कैसे देखती हैं कितना सही है विध्यारतियों के लिए खास तोर पर क्या उनके भविसे को एक अंधिकार में नहीं लेके गिया है ये फैसला जिस तरह से हम लोग चाहते हैं कि यहां पर नोकरी मिले सही लोगों को आगे बढ़ने का मोखा मिले लेकिन यह जो नीति बनाएगे इन यूजन नीति यह बहुत ही गलत तरीके से बनाया गया है जो है कि इस नीति के यह में अगर हम दोग देखते हैं तो बाहरीवाले लेकर के बाहरीवाले को ज्यादा नोकरीती से जही गलत तो उस नीति कि आधार से ही सब बाहर वालों को नोकरी मिली नहीं यहाँ पर और जो कि जहाई कोट पर जो आदेश हो गया है अब इसमें हमारे लोगों कोई जिलना पर रहा है आप ट्वीटर पे सोसल मीडिया पे काफी सप्री रहती हैं काफी ऐसे मुद्दे होते हैं जन मुद्दे जिसको लेकर आप आवाज उठाती हैं सरकार से भी सवाल कर दी हैं कई बार ऐसा देखने को मिला है जैसे कुछ दिनों पहले आपके एक चिथी जो थी काफी वायरल भी हो रही थी तो मैं आपसे यह जानना चूंगे आपके जो ट्वीट रहते हैं उसको लगता आपके दोनों बेटियों के तारा रे ट्वीट किया जाता है बेटियों का कितना सहीयोग मिलता है मैं आपके पॉलेटिकल काम पूरा सहीयोग मिलता है क्योंकि आप लोग बड़े ह उपने ट्वीट में यह भी लिखा था कि मेरी बीटी जो है वो समझदार हो गई है पॉलेटिकल की अच्छाही यह बुराया दोनों को समझने लगी तो मैं अपसे यह जाना चाहूंगे कि क्या आगे फ्यूचर में ऐसा कह सकते हैं कि आप अपने बेटी जो है वो अपनी इच कि आपने दादा की और अपने पीता के कुन है पजासर हनों में जब फिर वही उनके यह मैं भी चलता है कि हम लोग अपने दादा दादा और पीता के मैं आए रहमे पिसलाता है कि फीber आगे तो बिल्कुल यह तो पूरा इच्छा है तभी हो लोग लेते हैं आप देखिया सब तो अपने अपने इच्छा के अनुसार करते हैं अगर उनके जो रूची है तो फिर कौन रोख सकता है तो यह हमारे साथ सीता सुरीन बात करी थी लगातार ये सोसल मीडिया पर काफी सक्रिय रहती हैं और इनकी बेटियों के दोरा भी इने काफी सही योग मिलता है और इन्होंने साफ तोर पे कहा है कि आगे फ्यूचर में जो इनकी दो बेटियां है वो भी पॉलिटिक्स में आन ये क्या होता है तो फिलाल इस खबर में इतना ही तमाम और खबरों के साथ जोड़े रहने के लिए देखते रहे हैं हडी मेर्स